आपका स्वागत है हमें आनद्राव अर्शुल के पास में जो तीसरी बार अम्राव की लोक सभा से चुनाव लड़ने जा रहे हैं दो बार अच्छे मतों से अपनी जीत हसिल की आनद्राव अर्शुल के पास में जो तीसरी बार अम्राव अर्शुल के लिए यहां जो तीसरी बार अम्रावती की जनता ने अर्शुल कर देना चाहिए यह आनद्राव जी की शबत ना है तीसरी बार अम्रावती लोकसभा से चुनाव लड़ने जा रहे हैं दो तर्म आपको अम्रावती लोकसभा चुनाव के लिए मिले वहें दो तर्म में क्या वो सारे काम हो गए जो आपने सोचे थे और जी की लोकसभा से ची निवड़नुक आणि इतर निवड़नका मदे फार मूठा अंतर है फार मूठा पराग है लोकसभा मदे निवड़न आनारया मनसारं कोड़ मूठाया अदोन गुष्टी ची आपक्षा जन्तिनी कराई चास्ते दिशा मदे आयत प्रचलित काईदया जी मिन काईदया मुठा थे नभीन काईदया मुठा जी जी रहाष्टियस तरह परश्णा आहथ पताई सेथकरें चास्तिल जी बुचरान चास्तिल प्रध्धपगर चास्तिल डॉक्टर ये वकील सल्ग्या निवड़नका कुष्टे लोकान ची प्रश्णा आहत त्या दोड़नात्म कई निर्णे अपलेला घेता है तिलका और ये निर्णे घेन्या साथी लोग सवा है खर्यारतनी पुर्विचा कड़ावदे आपन दर पाहिला सेल तर खासदाराला खासदार निदी हा विशे न होता पर तो तला कहितरी किम्मत प्राप्तो भावी चन्ते मदे फिद्धा नाते चा मंतर संगामदे उनन केवल पाच कूटी प्रति वरशी तरा निधी मेरत है तुल्ना जरा पण के लिए कि खासदारा चा मंतर संगामदे सहा मिधान सभी चय मंतकार संगार शता था पर उसमाज अंधर शंहें तरहं चाहिए प्रश्चने प्रश्ट, च्रस्च में ध्रश्ट, मक्ति अनि दोगूड़ के अंदराशों दल्ले तंदेर 12 ट सच्च और उसमाज सभगें, तक नैसे पर दूदाज़ नेओ थिक सद्धूर सर्वॉजन थे पर दर चाहिए पर दोध मदर संका चे कही प्रस्तास ता जे केंद्रस तरावरुनच आपन यहां तिकाड़ी आंवल करूंगी हावे रागता थ.. आपने यहर्धी की पूरुन परिपूरुन जान कि मज्यां पादर संकात्र लोकाना माला कुष्टिवाय चासेल तो केंद्रा चाक्तर तेनारे जा गुष्टिया तेंग मी आनना दिल्या आपाईशे तु आवरुदुन आटेकन मी उगिले करें कि जावलेल दोनादार नौ साली मी नुडु नालो तेलेका मोधी लेहर नौ थी अनि मनों लेहर चा फायदा उतो हे निक्षेत मन ने करें करने मी पहली निवनुक सात्तर अधार चा परकानी जिंगलो और दुसरी जोबा से खला काड़ोती साधार चा भरकानी जिंगलो तेलेका मोधी लहर चे तेचा मदे आर्धी भर पडलिया समना रार केता है परन्तु अपन प्रतित्व करतास्ताना किती प्राभावी पड़े करता होतु शीर कोष्ट लोका मोस्तात है आम अधा नुग है और या मंदर संगावदे पहले निवनुनार्यांत्र मी पहले ना कॉंसेंट्रेट काई कहला सेल कि सुर्वात अपन जशी घरा पसुन कराई मंदर संगा पसुन के लिवाई जे अडि मनोर अपल्या मंदर संगा मते प्रलेम बित असलेले परन्तु जनते जहिताचे कुटले प्रश्टा आहेत तर अतिशे विचार पुर्वग नरशीवरावानी जरीते कॉंग्रेस से आसले तर आम टेक चे खाजदा रहोते आणि आम भर्दा जिल्ल्या आतील लोकानी साथे पुर धान थरुः शेकते हैं द्याचे करण कि मुम्ँबाइुटा नाखव्भुर कडे जानायर के लिवे रणी नाखवुर नौकोर मुन दिल्ली कडे जानायरा लिवे यह 342 देना रहेत। जर रिल्वीन इर्मान केली तर चार सढेचार तसा था सच अंतर वास्त उये वास्तूं तो अपास तींशे किलोमेटरच अंतर वास्त था शाँचे पैशे वास्त था प्रस्तवी तसलीला थोड़ो पार काम जालेला रेल्वे मार के लिए जानी उप्रोग में आता मदे काम गेतला आणी तीन वर्षा मदे आणी सत्ते मदे नस्तार तो नाजार नौते बारा मुदे हा पुरून करून गेतला आणी आज त्याटिकारी चांगली वातु मुणकारी फ्रक्षा मदे काच़ी पुडा है नौक्री करनारे लुकान साथी व्यासाई दुदाचा भाज़ी चाचा करनारे लुकान साथी शाडा कलेज में ते जानारे एनारे बुलाँ साथी अतीशे मात्वाइश ऐसे ट्रेन का कनवर्शन तो बने उसको फिर कुछ बड़ी दी बहुत लिमिटेंड रेन है और इस लाइन का वो व्योस्तापन नहीं है जो होना चीए था नजदी के रेल बेस्टेशन से अपने उसमें जो सुविदा होनी चीए थी नहीं है दस साल का प्रेंड हो गया पुरा पहले एक मिडिया वाले ने पहला अप्रिशेट करना जुरूरे जनता से एटी सेवन की रेल लाइन 2002 तक 22 साल किसी ने आगे नहीं पड़ाया थी और रेल लाइन पुरी करना ये चूटी बात नहीं होती है जिसके उपर 600 करोड रुपे खर्चा किया एक लेंदी वर्क है औ और वो पुरा करके लेना ये असान और छूटी बात नहीं होती है इसका इलेक्ट्रिफिकेशन भी हुआ यानि सिल्शिला चालू है एक प्रोसेस चालू है दूसरा फाइदा ये हुआ वलगाओ से एक लाइन इंडिया बोला भी रतन इंडिया बोला जाता है उसको जोड़ रहा है तो एक बड़ी जो हमें आ रही तर्मल कॉल पावर प्रजेक्ट वहां है उसको भी उसका फाइदा हुआ है अभी देखा था प्रोजेक्ट बंद ही ये तो सवाल नहीं हो सकता है यार लाइन लिखा है आपने लाइन तो देखिए आपसर गुशना की थी कि नाकपू रेल लाइन बिठाई गई इंडिया पूल नहीं अगर नहीं होती तो फैक्टर को लाइन नहीं जाती है तो कोल जो चंद्रपूर भण्णार से लाते हैं या चंद्रिसगर से लाते हैं वह आना आसान नहीं था कंप्राबकर रहा ज प्रॉब्लेम कंप्राबी आप समझ के लिए न काम पूंझत्र-पैर ने ने रिए जन्टा के बाद हो सकता करना टेक इसे लिए घटी हो सकता करन था प्रॉब्लेम जाना है तो कि नती किस कर दो तो नहीं हुए एटे॑ पानी जा रहा है वह प्रोजेक्ट के यह जरूत नहीं थी आपका भी कहा हुआ विल्कुल नहीं एक अकेला आदमी मैं हूँ प्रांतने शonalशने इने का यह यह जह शुक्वेंडिक्ट अवर्धा का पानी के शक्राइब करूंयोंノ हूठ कि के लिए होता है पिंडे के लिए होता है कि एक बात ओट कि लोग ने विर१ किआ था उन्य वह पहले बात, ये इंडिया मुल किसले चाहिए में? कुछ रोजगार उपलब्द हो, रोजगार के ऊपर रोजगार उपलब्द हो, अगर कोल से ये जो रक्षा मिलती है, उसकी भी बीट बनती है, वो भी कुछ चार दोर 20 लोक को तो काम मिला है, जो लोड अपलोड करना है, कोल बहुसे लोग को मिला है رवे ठ्रक से ला कर दो है अब डाता है अब टर्सलह हो दे सब हुझास कर रहा हुँ तो आप इसको समझाने का प्रयास कर रहा हूं तो आप उसको अपरावति की जनता ये प्रोजेक्ट दिलाया कि ने ने ये देखो जनता को भी मेरे इसके पहले बहुत पा समझाए जो चीज इतनी आपको जनता को बतानी है जनता ने मुझे इसलिए तो एप्रिशेट किया था सबी लोग प् जो आपको ब्रोजगार कुछ ना कुछ लोग को रोजगार मिलें और कुछ ना कुछ ना कुछ इंट से हमारे जनता को बिजली मिलेगी अभी दुर्भाग्य है कि को बीच में जो घोटाला हुआ कॉल घुटाला तो बहुत बड़े पैवाने पे हुआ एक लाथ 36,000 क्रोड जो कॉल ब्लॉक में हुआ इसी कारण कुछ दिन वो बंद बड़ी फैक्टरी सरकार से एग्रिमेंट है अगर फैक्टरी को अगर कॉल नहीं मिला क्यां तो सरकार पैसा देखी है अर सरकार उंको दे रहे इसल्सिक हो चल रही है एक फैज दो पैज तीन पीज जो आपको पता नहीं जंता को पता नहीं मुझे हंशा पता है है लेकिन मुझे पता है जाए जाहरा हमेंशना लेता हूं कि काहत गयल क्यों बंद पड़ा है क्या हो रहा है मेर्योजगार का क्या हो रोजगार मिला क्या होगा यह तो उसके पीछ परड़ा हो हम एक लगारे कि खाली अभी दुसरी बात यह है कि यही एमाईटीसी में आठ टिकस्टाइल मिला चुकी है पहले नहीं थी आए तो यह पास साल में आए टिकस्टाइल मिलका डबल बेनिफिट यह उने वाला है कि रोजगार कुछ ना कुछ पैमाने पर लोग मिल रहा है दुसरी यहां अगर मिलाई है वहां भी कोई रोजगार मिलेगा डायनेमिक जो फैक्टरी है जो देश में पुरे केरल में एक है तो प्रतिवात आई के माध्यम से जिसका सभी है योगदान है उसका नाम लेता हो हमने हो लाया था उसका कंपाउंड वालब तयार हो चुका है और गड़करी के मा काम सुरू करने का हमें प्रोमिस किया है यह उद्यों के तोर पे हमारे बीरोजगार को रोजगार देने का हम प्रयास करा है पहले बात है जानता को और गवन में फाइदा होना चाहिए इसलिए जैसे रेल कि शुविदा खली एक नर्केट रेलवे नहीं नहीं है कि शकुंत माल वाशीम अकोला अमरावती और वर्धा पाथ जिले को भाइदा मिलता है तो उसके लिए 260 करोड रुपए बजेटरी प्रोवीजन के इंदर सरकार ने की है उसका भी हम ब्रॉडगेज में रुपांदर कर रहे हैं दुलगाट रेलवे जो पुर्णाओं के अकोला ब्रॉड बनी थी और यह हमारे दुलगाट से हटकर जलगाओ जामोज जाने वाले थी हमने विरोत किया व्यागर प्रकल्प पहले भी था आज यह कल भी रहेगा और जो हमारी सुविदा हमारे अधिवासी के लिए है दुलगाट रेलवे की वह हमेशा रहनी चाहिए उसका दस साल पहले हमारा अमराउत रेलवे स्टेशन एक बहुत चोटा रेलवे स्टेशन था खतम यू करने वाकियो कोई तैयारी में वैटे तो तो यहां की शिटल खाली जाती थी बढ़ने रहा तक अभी प्रतिवात आई से हमने बात की यह भी डॉक्टर सेकाउट से क्रेडि तो आमराउती तोड़ने के बदले लोग की कोई हल्चल है उसको मॉडेल क्यों ना बनाए आपको याद होगा त्रिवेदी करके ज्यान रिल मिनिस्टर आये ते उसका उद्गाटन करने तभी वही मंच पर मई प्रतिवात आई के साथ बैठाता तभी त्रिवेदी बात की एक ही एंपिया है कि जो हमें हमेशा सता आता है अब आप लोग जान कुछ के भूल जाते हैं ने वह बताना जाता हूं बात यह है कि मॉडेल बनने के होगा खाली मॉडेल रखना नहीं था हम आज आड़ गाड़ी वहां से निकलती है त्रिवपती गाड़ी जाती है सबसे जाता काम सामने निकल गया वहां दो एक प्लाटम बनाएगे उसके उपर जाने के लिए और ब्रीज बनाया गया अंडर्ग्राइब भी वरीज का ज्यादा फाइदा नहीं होता है तो दो ब्रीज वह अगले कुछ दिनों में एक्सलेटर आने वाला है लिप आने वाल तो एक अमरावती एक्सपरेश जो बहुत देश में फेमस काड़ी बन गई है कि हमेशा डिट सो तो जिसका बेटिंग सकता था वो गड़ी के लिए चार एक्स्ट्रा बोगी लगाने का काम आपने किया तो भी बात ही है चन्दु भाई अटरा की बाइस बनाएगे यहां से जाने की फ्रिक्मेंस से बता रहा हुए लोगों की आप चार बढ़ा दिये तो वेटिंग रहे गई रहेगा उसका और भी आट बनाएंगे तो भी बैटिंग रहेंगे वाला है क्या होता सार कई पर क्या हो जाता है आपको लोगों को लगता कि हम कुछ आप क्लियर कर दोस् कुछ भी नहीं था तो कुछ तो हो रहा है कि आपकी दिक्कत देखे ट्राकी 22 बुगी बनाएं 22 28 तो नहीं हो सकती इसका कारण प्लैटफॉर्म का और और बाकी यह भी धान में रख रहा है और भी है मेरे पास कि गाडिया मुंबई जाने वाले जो मेल रेल नाई से चलती ह है तो भूस सी गाड़ी जो रुकती नहीं तो रुकाने का प्रहस हमने गया है पुना के लिए ज्यादा मुझे यह लगता है कि पुना के लिए ज्यादा जुरूरी है इसका कारण यह है कि 3000 से ज्यादा स्टूडन वहां काम पढ़ रहे हैं व्यापारी के जाना आना चलता ह तो पुना में फाज गाडिया जाती है है एक इक जादधेंद हमिब एकस्फरेज आदि याती है एक गरीब रज याती है कि अम्रहुती पुने जाती है हम उफिए पुने नन्देड़ वाइन धर जाती है अब अज यह दुदुद पुना चलू कर दिये है नागपूर पुना पहले चालू होती थी चालू है यह भी बट इस देर डेली हो जाती है आज 110 बसे चलती है इसकी मुझे बिल्कुल पता है और बस से ट्राइबल करना मंगा है और रिस्की है यह भी मुझे पता है इसलिए और क्या कर सकते हैं यानि एक धान मिले रेज़े यह कोई बात है कि हमारे पुनावालों की ख्याल रखने का काम कर रहे हैं दो गाड़ी थी महरा से एकस्प्रे बिंद में वही गाड़ी थी अभी तेन की बदले इस साथ गाड़ी याए अभी जाने वाले की संक्या तो है बड़ती रहेघे तो यह हमेशा प्रहास चालू है को उसमें से क्या मारके निकाता है और यह करते आयों करते रहेंगे यह वही रेल की बात यह बात कभी कोई प्रोजेक्ट नहीं करता है कि छे नंबर का अमारा नैसेल है का से सुर्ज से का एड होता है पिर एक सो पचास किलोमेटर का पोर लेन कहा बना है किसने बना है अपने आप बन गया तो नहीं अगर कोई अगर रोड मिनिस्टर बनाता था अपना प्राइस तो पर लेकर बाकी लोग अभी किसी को चून के आना है इसलिए प्राइस कर रहे हैं मैं चून के आ चुका हूँ और यह पास साल में मैं जिम्मेदारी के साथ काम कर रहा हूँ चून के आता हूँ तो पहले दीन से मेरा काम जरो होता है और चून के आने के बाद रिजर्ड लगने तक मेरा काम चालो रहता है पिर वपस नहीं चलो जाएगा फिर नव वपस चलो हो गया कि एक लोग प्रतिजी की जिम्मेधारी क्या है वो सही माने में मिसमर्शता हो और जिम्मेधारी मानता हूं कि और इसलिए प्रया समेशा चालू रहता है मेरा अभी यह भी बात आपने ध्यान में रखना है फि यह दौर आता हूं कि पोर लेन का हाइवे खाली चे नंबर हाइवे की ऊपर ये डेट सो के लेटरों कुछ चुका है अपने आप नहीं हुआ लोग गया कि दुरुपा के से लैंड एक्विजिशन का कुछ प्राबले हुआ इसलिए काम फ्रोग गया है बात यह है कि हमारा प्रयाज जारी है और उसमें से कुछ रिजल्ट दे पाए है अज कम से कम हमारा जाना आना हमेशा ज्यादा नाकपुर होता है अगर कोई ऐसा सीर अमरूत यूजना के तहित केंदर की यूजना है तो अपर वर्दा से दुसरी लाइन पाने की ला चुके है और इसलिए अमरावती को कोई पाने की दिक्कत कभी नहीं होती है यह भी अमरावती को अलोने ध्यान में रखना चाहिए अंडरग्राउंड ड्रैनेश के लिए हम इसमें पॉलिटिक्स भी आता है इंडर्नल महां का लेकिन हमारा प्रयाज चाली है जो केंदर की यूजना होती है यूजना मेरे जिल्ले में कैसी आए जैसे अमरत यूजना खाली अमरावती के लिए जो महान अगरपार के लिए होती है अचलपूर में भी लाया है पच्प अउन से करना चाहिए वो करते आया हूं करते रहोंगा साथ साथ जो भी मेरा निदी होता है पांच करोण तो पांच करोण मेरे पांच शुला सभी जाधा गाव है कि हर कोच ना कुछ किसी को रास्ता दिया है किसी को समाज बंस तर्द के सब्स, करता हूं कुछ जगा पहले एक कॉंपेटर दिये थे बाद में टै ती ये थे हमें अगाम गावो में और यह कभी दिखा नहीं स्कुल किस सवसता का है किस 파्टी का है क्योंकि सवसता पार्टी में इसलिए मानता है शिक्षा विवाग में बच्चे लोग होतीинов कोई पार्टी के नहीं अ और उनको अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए, ये मेरा हमेशा प्रयास रहा है। मुझे कभी बुला ही नहीं था, लेकिन डोनेशन ये चीज मुझे कल भी पसंद नहीं थी, आज भी पसंद नहीं है। मेरी ये नहीं मेरा मोल देता हूँ, बहुत हुशाराद्मी हूँ, लेकिन मैं अनाड़ी भी नहीं हूँ। मुझे पता है कि जो शिक्षा विबाग स्टेट गौर्मेंट का है। तो शिक्षा डोनेशन मुझे बात पसंद नहीं थी, आज भी नहीं है। कि अच्छे अच्छे लोग को डोनेशन के करण आज शिक्षा पुरी करना मुस्किल हो जाता है। पर्टिकलर मेडिकल इजनिर्ग वे एडिमिशन लेना मुस्किल हो जाता है। गरिब के बस की का बात नहीं हुई है। यह बानता हूँ न। और उसके लिए कभी-कभी जभी हाउस पे प्राब्लेम खड़ा होता है तो हम उसके समरतन करते हैं। गुरे चीज़ का विरोद करते हैं। इस्टेट में किसी बहुती डॉनेशन लेने का कहा परमिशन किसको नहीं है। लेकिन देने वाले देते हैं लेने वाले लेते हैं। ने सुनो उसके आगे उधारन देना चाहता हूँ। कानोनी बंदी हैं। लेकिन चलता है। लेन देन चलता है कि नहीं मुझे बता हूँ। लोनेशन की बात है। मेरा लड़का अच्छा पालेज में जाना चाहिए। गरीबी आजमी प्रैस करता है। कुछ ना कुछ बेचेगा, कुछ ना कुछ करेगा, यह बड़ा बनेगा, तो मेरा करजा उतार देगा। यह मान के वो करता है। लेले में एक चीसतर बाकी रहे हैं। कोड लाइन की जरूरत नहीं है, कोड लाइन अभी सुनो। कोड लाइन का मतलब यह है, कि सिधा मुंबई से नागपूर चलने वाले में लाइन है। पहले अमारी इंडर्शिटी बढ़ने रा जाती थी आमरावती से। तो अभी कोड लाइन इसलिए बिटा ही कि बढ़ने रा जाने की जुरत नहीं। क्या कि पहले गाड़ी पाच बज़े निकलती थी। लोग को असुविधा होती थी। कोड लाइन बनने के करण आधा घंटा और लोग को मिला साड़े पाच बज़े निकलती है। अपने एक बात गवर से सुचनी जरूरी है। चूटी चूटी चीजे भी हम सोचते हैं और करके लेते हैं। अभी नहीं भात कि जो अगर नरकर डिले लेन बनी है। और देली जाने के लिए अगर गाड़ी हमारे पास गोंदवाना मही क्रेटिट मही ले लूँगा। जब नितिश कुमार डिले मंतरी थे और मुड़ाना का मही MP था। तो भुसावल से लेके नाकपुर तक बीच पे कोई ऐसी गाड़ी नहीं थी जो देली जाए। तब ये नरकर डिले लेन नहीं थी। तो हमने प्रयास करके मेरे वहां के पाच एमिले लेके मैं इनितिश कुमार के पास गाया था। और ये गोंदवाना एक्सप्रेस हमने चालो किये थे। अभी वो मेरा प्रयास है कि गोंदवाना अभी नाकपुर जाने की ज़रुत नहीं है। वो नर्कर रिल लाइन होके दे ली जाएगे। ये प्रयास है। और जरूर मुझे उमिद है कि कुछ दिनों के बाद ये हम करता है। क्योंकि एक एज़ी बात है कि किसके लिए तकलिव के बात नहीं है। तो प्रयास कर रहे हैं। अभी बात इसके लिए कोड़ लाइन वो नहीं है। बात ये दुसरी बात। ये भी गवर्ण से देखी है। नर्कर रिल लाइन जाती है। तो बढ़ने के पास वरीज की ज़रुत थी। वरीज बन गया। वरगाओ के पास वरीज की ज़रुत थी। वह बन गया। राजा पेट का सिल्चिला 2009 सिले के आज तक में लड़ते आया हूं। वह जो प्लैनिंग बनाया है। हमने बिठा के अर्केटेक्ट के साथ बात करके हमने प्लैनिंग बनाया है। जो कि हमारे किसी की घर ना उठे और वहां रास्ता भी खुला रहे ब्रीज भी बने। आज छे करोण का एक्स्ट्रा अंडर्ग्राउंड भी रोड बन रहा है। ब्रीज बन रहा है। कि कुछ दिनों में करनेक्टिविटी आ जाएगे। एक लाइन तो चल रही है। में बढ़ने रहा जाने वारे। तो हर बात में हमने ध्यान रखा है। जिसे एक अकश्वाने केंद्र है। आपको सभी को पता है 2009 के पहले जब दोनाजार चार पाच में हमारी सरकार थी तो हमारे मुख्यमंतर जी ने वो बिल्डिंग बना के रखे थी। ऑनोर जोची निटीफोर में। और वो इसी बिल्डिंग पड़ी थी। एक्विपेंट आई थी। अकश्वानी चालू नही एक दिन में स्टाफ आया, आज आट गंटा पहले चलती थी वीड़ भारती, आज बारा गंटा चल रही है। लोकल आटिस्ट को वहां अपॉर्चरी मिलनी चाहिए, खाली रिले नहीं करना चाहिए, इसलिए स्टूडियो भी हमने शांक्शन करके लिया है। अचलपूर मे आटिस्ट के लिए बनाना है। जगा है, सब कुछ है। आटिस्ट करके हमारा जो मिनिस्टर है, उन्होंने उसको मंजूर भी किया है। यहां तक अचलपूर का भी अकश्वाणी का मंजूर किया है, लैंड भी अमने ले चुके हैं। खाली अभी बिल्डिंग बनाने का काम करना है, भूमी पूचन करना है। उस लिवल का रोजगार यहां लबद नहीं होता, उसके लिए बात यह है। सुनो, जो लोग ने कुछ अच्छे बात के लिए विरोध किये। उसका कभी आप नाम लेते नहीं, शायद भूल भी गए होंगे। यहां बहुत सी केमिकल फैक्टरी आई थी। नाम के साथ बूलता, बीटी देशमुग ने उसको विरोध किया। केमिकल का इंपेक्ट अलग होगा, प्रोदूशन होगा, पोलूशन होगा। यह बात उठाई गई। पूरी केमिकल फैक्टरी आज थाना भी वहीं, और थाना में जाकर हमारे अमरावती के लोग वहां नोकरी कर रहे है। यह मैं दुरभा के सबस्ता हूँ यह अगर क्यों कि मेर्ली फैक्टरी हमारे यहां होती थी तो अमारे लोग को रोजगार घर का खाना खाके रोजगार कर सकते थे थोड़ा इसको थोड़ा सब्सक्राइब करते हैं तो उसके अल्टरेट दूसरी फैक्टरी हमारे पास होनी चीर पी यह नहीं तो यह दो कर एक नहीं थी क्या आपको एक दिखिया कि इसके पॉलुशन ज्यादा पड़ेगी इंगे सामधार अल्टरेट भी तो चीज़ को यह जो भी रोजगार उपलब्द हो रहा है मेरे लोग के लिए ज़रूर यह कहां भी केमिकल फैक्टरी हो तो रोजवार करने वाला अदमी होता है वह भी आदमी होता है यह भी आदमी होता है वह अगर वहां काम करने को तियार है और हमारे यहां के लोग वहां काम करें जो विदर्ब एक्स्प्रेस ठाना में रुकाने का मांग हो रहा था क्यों कि हमा आज उनकी सुविधा हो गई यही सुविधा मुझे दिक्कत इस बात किया है अगर केमिकले फैक्टरी यहां होती थी तो लोग यहां का घर का खाना खाएगे वह समय निकल के बाद किया नहीं वह इसलिए मैं विरोद जबी इसको भी विरोद किया इंडिया भूल को जनता नहीं किया जनता नहीं किया चार लोग थे प्रतिति ने ने प्रतिति बनने के बाद हमारा खुद का अधिकार हम इस्तिमाल करते हैं ऐसे लोग है है कबुल किया आपने है ऐसे लोग कुछ लोग ने अजसा अंडूलन किया साब लेमें डाल तोल किया पता है और मुझे ताजिए विसका बात का है जिनों ने जिनों नों विरोद किया जब आजीद दादा ने एग्रिमेंट के लिए बुला है क्या मांगा है वूर्ण हमको अंदर के बाद कैसे मारूंगे तीन हमने बाते रखें इंडस के लिए और मेरे अमराव अत्री की जन्ता के लिए लोड शड़िंग नहीं होना चाहिए तभी लोड शड़िंग का सिलसिल अगर आप बदलाव करना चाहिए तो बदलाव नहीं कर पाएंगे यह एग्रिमेंट हमारे पाच एमेले कहिश्य आचानक आये पता नहीं महीं पूरा में था मेरे पार्टी का प्रोग्राम चल रहा था मुझे फून आया था इंडिया भुल वाले का मेहूल करके अधिकारी मेरा प्रोग्राम खत्व हो रहा है और पूना से महीं कल अगर एग्रिमेंट रखा है तो चार घंडे मी मुंबे पहुंचने वाला हूँ तो तीन एमेले महीं नाम नहीं लूंगा एक हेलिकाप्टर पर बढ़िए जिन्हों ने विरोध किया था एग्रिमेंट पर सयन किया ह मैं तभी अक्केला लड़ रहा था कुछ लोगों ने बढ़ा है अरे चुनाओ लड़ना है तभी चुनाओ भी सामने था लोग आपको वोट नहीं देंगे बोला अगर लोग को रोजगार मिलता है करक्टरी खड़ी होती है और मुझे नहीं वोट दे दे तो ही चलेगा इस तो पास साल में जो कुछ नहीं तो पास साल में अगर आठ टेक्स्टाइल मिलाती है रेवन की मिलाती है डायनेमिक फैक्टरी आती है कोच रिक्वेरिंग फैक्टरी का काम नजदिक नजदिक पूरा गुनिया है जो हमने लाया था 2009 में मंजूर किया था ता जीसे आज उसका काम पूरा होने जाने बहुत से लोग को लोकल लोग को रोजगार मिलने के लिए आउसर प्राप्त हो ही हमने प्रयास किया है यह रो प्राप्ता सब्सक्राइब और रोजगार और जुआव के लिए क्या संदेश और अम्राथी को प्रयातन के रूप में किस प्रकार प्रस्था भी पर सकते इसके बारे में क्या योजना यानंद रावजी के देखिए छोटे से बेखिए संपूर्ण लग नबस्ता अराधन जवार रूप अम्रावत ब्रिक पर जाए से चर्चा चले थी सरकंड़ीनी आपस को अभी आपने परेटिन के बात उठाए और सौबा के से हमारे पास चिकल दरा जेसा एक हिल स्टेशन अच्छा हिल स्टेशन जहां व्यागरप रकल पे भी है जहां हिली रहे में हमारी अधिवाशी भाही रहते हैं और चिकल दरा में बहुत से परेटक आये ही इसलिए मेरा प्रयास गहे साथाट साल से था और इसलिए मुझे खुशी है बताने में कि चिकल दरा का विकास करने के लिए 835 करोड की राशी मंजुर हो चुकी है शिडिको का काम दे दिया है रोप वे का काम चलो हो गया है स्काइवाक का काम चलो हो गया है जितने भी हमारे चिकल दरा के पॉइंट है वो सिमेंट कॉंक्रेट के रोड से जोड़े जा रहे है पानी की स्विधा वहां उनी जरूरीती तो दो तालाब से पानी लाने का मंज पुझ सकता है अभी वन विवाक के आधिकारी और विवाकपर क्लिप के आधिकारी इनके साथ हमेशा मेरा एक संबंद रहता है और इनके करण कि हमने वहाँ ये भी प्रयास किया है कि हमारी जितनी भी गेस्टव बिटिस काल की थी उसका मॉडिफिकेशन बहुत अच्छे तर गेस्ट बन चुकी है और लोग वहां जाने लगे हैं यहां तक की हत्ति सपारी यह अपना व्यागर प्रकलप यहां से सुरू होता है जो डिजिटल सिटी क्याना मुझका हरिसाल में तो वहां हत्ति सपारी पहले हत्ति का खर्चा भी नहीं निकलता था और आज हत्ति की सप सब्सक्राइब तो परियटन के लिए जैसी हत्ति सपारी है व्यागर सपार भी होगी और साथ साथ विकास इसका होगा तो हटेल दो चार वहां अच्छे बनेंगे अभी तो इम्टी डिशी का चाल बन चुका है यह काफी नहीं है मुझे पता है और भी कुछ अपने बना रहे तो एक चिकल धरा का अच्छा विकास ओरा यह जो सही मनेवी जिसा महाबरेशयोर में एक अच्छा परेटन स्तल बना है ऑचेणी में बना है वैसा परेटन स्तल हमारे चिकल धरा में जल्दी ही बनने बन वाल है आपने जित्य कोशिश की बन जाए और भी इच्छी परणा आएगी और भी पूजी आएगी और भी कुछ आईदा पई जाएगी लेकिन जो परेटक आने वाले सम्मग आपसे आपको बाद में उससे लिए आप बताओंगे इसको इनको आने जाने के लिए जो सुवीदा में लोग बहुत क्यों कि तीन गंटे पॉंबे पूना देखे तो दो गंटे में आपके शित्र का शायद नहीं हो लेकिन आपको ध्यान में कि वहां से कोई जाता है तो महां के लोकल के लोग और महां के पुलिस भूतारून लोग को परिशान करती है ऐसा कई बार सुने माय कि भरत्वा में दो लोग पकड़े मिया वीवी को पकड़े किसी को इदर पकड़े जाने आपका प्रश्ण नहीं है लेकिन जरूरी है प्रेटर इस तरका डेलप करना है तो देखो बात यह है कि एरपोर्ट कनेक्टिविटी तो अभी मंजूर हो चुकी है जो लेंड स्टेज है कि टेंडर जिल्दी निकालने वाले हैं बनाने के लिए यह स्ट्रिप बनते हैं तो एर कनेक्टिटी हो जाएगी तो लोग कर आने जाने की आज बहुत सी गाड़ी या ट्रेन है और यहां से जाने वाली बस परत्वणा से जाने वाली बस चिकल धरा में हैं बाखी जो चीजे हैं जो जुरूरिया है प्रेट अब के लिए उसकी काम की सही अटकाव यही था कि लैंड एक्विजिशन कर रहा यहां तक मैं भूलू कि सुला लाक रुपे पर हेक्टर जगा ले चुके हैं और उसको कंपॉंड डालके अभी उसका काम चालू कर रहा है शायद यह चुना होने के बाद इमिजटली काम सुरू हो सकता है और एक साल तो कम से कम लगेगा पूरी कनेक्टिट देने के आज चार्टर तो आता है काली एर हमारे 2800 टिकेट बूक होते हर दिन हिदराबाद देली नाखपूर सर्वें चुपा है और यहां सर्वें करने के लिए आधिकारी आए थे उनके साथ मैंने सभी हमारे एजेंट्स ट्रैवल एजेंट्स हैं होड़न्स वाले हैं जे बड़े-बड़े नेताल हुए सभी को ब रता हैं औनों ने उसको महावी किया है आफ हो सकता है यानि या भी वह वी बात ने रही किया भाई हो सकता या नहीक हो दो नए लोग मत्ताब्रा करके जूड़े हैं गिसकर जो बश्टाचार्चार से मिलकुल भारत है उसको और बश्टाचार के खिलाव रधा है कि उसको जब तक एजूकेशन में रहेता पड़ाई में रहेता वरस्टाचार से उसका कभी सीधा संपरक नहीं आता वो लोग जो भी वरस्टाचार के खिलाब लड़ता उसके साथ में हो जाते हैं उनके लिए क्या संदेश रहेगा आपको कि किस प्रकार आपने अपना प्रतेशी होती हैं और हमारी समीधान ने हर साल पाच साल में इसलिए चुलाव रखे हैं गलत है तो बदली करो अच्चा है तो कंड़ी नी करो बुरा है तो इंडरी मत देदो तो अगर लोग को आनवो आ रहा है कि हर बात में चिटिंग अगर होती है लोग के साथ चिटिंग होती है काम के साथ चिटिंग होती है अधिकारी के साथ दादागीरी होती है जो गलत काम करवा लिया जाता है यह अगर लोग के सामने है तो उनको आज फिर एक अपॉर्चिनिटी है उनको इससे बाहर करना और ये जन्ता बिल्कुल अब्रावती की ये बात में महीर है कि सही क्या गलत का जानती है और वह जुरूर वो जन्ता अपना निर्णे आने वाले 18 तारिक को दे देगी